हेलो इन्वेस्टर्स, जस्ट अभी अभी एक गवर्नमेंट यानी कि एक सरकारी कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है टू इस टू वन के रेशियो से, और साथ ही साथ में इसी कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड भी अनाउंस कर दिया है सिक्सटीन पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का, यानी कि आपको बोनस के साथ साथ आपके हर एक शेयर के ऊपर में साढ़े सोलह रुपए का डिविडेंड भी दिया जाएगा। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये सरकारी कंपनी का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इस कंपनी के कुछ और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन के बारे में बता देता हूं। अभी आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है लगभग चार परसेंट करेक्ट होता हुआ देखने को मिला, जो कि एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से डेफिनेटली काफी बड़ा करेक्शन है। और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था फाइव हंड्रेड एंड वन रुपीस का था। अब अगर आप थोड़ा सा लॉन्ग टर्म नजरिए से कंपनी के शेयर को देखते हैं तो एक साल के अंदर में छियानवे परसेंट के रिटर्न्स जो है ये कंपनी का शेयर अपने इन्वेस्टर्स को बना करके दे चुका है, जो कि काफी अच्छे रिटर्न्स है। इस कंपनी की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो 71,083 करोड़ रुपीस की है, तो एक काफी बड़ी कंपनी है, कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं है। अगर हम बात करें स्टॉक के पीई रेशियो की तो वो 4.20 का है। पीई रेशियो काफी कम है, जिसका क्लियरली एक मतलब निकलता है एक अच्छे खासे वैल्यूएशन के ऊपर में ये कंपनी का शेयर अभी ट्रेड हो रहा है। बुक वैल्यू स्टॉक की 318 रुपीस की है, बुक वैल्यू भी हमें अच्छी देखने को मिल जाती है। कंपनी का जो डिविडेंड यील्ड है वो 2.99% का है। सालाना ये कंपनी जो है अपने इन्वेस्टर्स को तकरीबन तीन परसेंट का डिविडेंड दे देती है। कंपनी का जो आर ओ सी ई यानी कि रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है वो नेगेटिव 8.08% का है, और वहीं जो कंपनी का आर ओ ई यानी कि रिटर्न ऑन इक्विटी है वो नेगेटिव 18.9% का है। अब आर ओ सी ई और आर ओ ई नेगेटिव के अंदर में क्यों है, इसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि लास्ट फाइनेंशियल ईयर के अंदर में कंपनी ने लॉस रिपोर्ट किया था, बट अभी फाइनली कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट्स भी आ चुके हैं एंड इस ईयर में अभी जो 2024 वाला फाइनेंशियल ईयर क्लोज हुआ है इसके अंदर कंपनी ने अच्छा खासा प्रॉफिट रिपोर्ट किया है, तो अभी आर ओ सी ई और आर ओ ई दोनों ही आपको वापस से पॉजिटिव में आते हुए देखने को मिल जाएंगे। फेस वैल्यू स्टॉक की टेन रुपीस की है और कंपनी का जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो 1.29 का है। अब डेट कंपनी के ऊपर में ज्यादा है, बट क्योंकि एक पीएसयू यूनिट है, कहीं ना कहीं कह सकते हैं गवर्नमेंट कंपनी है, तो यहाँ पे डेट वाले कंसर्न को हम इग्नोर कर सकते हैं। आ जाते हैं, बात कर लेते हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल्स की। सिंपली हम लोग लास्ट वन ईयर के डेटा को यहाँ पे कंपेयर करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कंपनी की सेल्स की। तो फाइनेंशियल ईयर 2023 के अंदर में कंपनी की जो सेल्स थी वो four lakh forty thousand seven hundred and nine crore rupees की थी। एंड वहीं अगर आप फाइनेंशियल ईयर 2024 देखेंगे जो कि टीटीएम है यानी कि ट्रेलिंग 12 मंथ्स, तो अभी जो करंटली 2024 वाला फाइनेंशियल ईयर क्लोज हुआ है इसके अंदर कंपनी की जो सेल्स थी four lakh twenty seven thousand two hundred and thirty five crore rupees की थी।
तो सेल्स में तो डेफिनेटली हमें डिक्लाइन देखने को मिला है, बट अगर आप लोग कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे तो फाइनेंशियल ईयर 2023 के अंदर में जहां पे कंपनी ऑपरेटिंग लॉस में थी, जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट था वो नेगेटिव में था, नेगेटिव 7,192 करोड़ रुपीस। वहीं 2024 वाले फाइनेंशियल ईयर के अंदर में कंपनी वापस से प्रॉफिट में आई है एंड अच्छा खासा ऑपरेटिंग प्रॉफिट रिपोर्ट किया है, जो कि है 25,176 करोड़ रुपीस का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लास्ट ईयर के कंपैरिजन में कंपनी ने काफी अच्छा ग्रोथ हमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट में दिखाया है। लास्ट ईयर कंपनी 7000 करोड़ के लॉस में थी, इस बारी कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 25,000 करोड़ रुपए से ज्यादा का है। अभी नेट प्रॉफिट की भी बात कर लेते हैं जो कि टैक्स डिडक्शन के बाद में आता है। अभी 2023 वाले फाइनेंशियल ईयर के अंदर में कंपनी नेट लॉस में थी 6,980 करोड़ रुपीस के। वहीं अभी करंटली 2024 वाला जो फाइनेंशियल ईयर एंड हुआ है इसके अंदर कंपनी वापस से नेट प्रॉफिट में आ चुकी है और एक अच्छा खासा नेट प्रॉफिट रिपोर्ट किया है 16,914 करोड़ रुपीस का। एंड अगर आप कंपनी के लास्ट 10 साल को भी देखेंगे तो अब तक का सबसे ज्यादा नेट प्रॉफिट कंपनी ने जो है फाइनेंशियल ईयर 2024 में ही रिपोर्ट किया है, जो कि अपने आप में ही काफी अच्छी बात है। ऑल ओवर फाइनेंशियल्स को देखा जाए काफी अच्छे फाइनेंशियल्स हमें देखने को मिल जाते हैं। स्पेसिफिकली फाइनेंशियल ईयर 2024 के अंदर में कंपनी ने काफी ज्यादा अच्छी और काफी शानदार ग्रोथ यहां पे करी है, जो कि ऑल ओवर कंपनी के लिए काफी अच्छी बात है। अब आ जाते हैं एक बार इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की भी बात कर लेते हैं। हमारे पास में मार्च 2024 वाले क्वार्टर का लास्ट डेटा मौजूद है, जिसके अकॉर्डिंग प्रमोटर्स के पास में कंपनी का 54.90% का स्टेक है, फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के पास में 13.80%, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस के पास में भी काफी बड़ा स्टेक है 22.18% का, गवर्नमेंट के पास में 0.01% और बाकी का जो 9.10% का स्टेक है वो पब्लिक यानी कि रिटेल इन्वेस्टर्स के पास में मौजूद है। अब शेयर होल्डिंग पैटर्न्स काफी अच्छे तरीके से वेल डिवर्सिफाइड है। यहाँ पे फॉरेन इंस्टीट्यूशंस, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस के पास में भी काफी अच्छी होल्डिंग है। उसके बावजूद कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं तकरीबन तकरीबन 55% का स्टेक होल्ड कर रहे हैं। तो all over share holding patterns हमें काफी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं स्टॉक के नाम की। तो कंपनी का नाम है हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी कि HPCL। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है HINDPETRO। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं इस कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की। तो इस कंपनी ने जो है यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस कर दिया है वन इस टू टू के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो शेयर्स हैं तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ बोनस मिलेगा। टोटल में जो आपके दो शेयर्स हैं वो तीन शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे।
अब बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हों, आप लोगों को आपके हर दो शेयर्स के ऊपर में एक शेयर का बोनस दिया जाएगा। एंड इस बोनस को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून यानी कि 21 जून की रहने वाली है। और साथ ही साथ में कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड भी अनाउंस कर दिया है जो कि 16.50 रुपीस का रहेगा। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में साढ़े सोलह रुपए का यानी कि सोलह रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। और डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी फिलहाल अपकमिंग में है। जैसी अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। एंड याद रखिएगा डिविडेंड आपको पहले दिया जाएगा एंड उसके बाद में स्टॉक बोनस के शेयर्स आपको क्रेडिट करे जाएंगे। अब आ जाते हैं एक बारी हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड के क्वार्टर फोर बिजनेस डेटा की बात कर लेते हैं, क्वार्टर फोर रिजल्ट्स की भी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे एचपीसीएल ने क्वार्टर फोर के अंदर में पर बैरल के ऊपर में 6.93 यूएसडी अर्न किया है। एक क्रूड ऑयल का बैरल जिसको फ्यूल के अंदर में कन्वर्ट करते हैं उसके ऊपर में 6.93 यूएसडी इन्होंने अर्न किया है, जबकि लास्ट क्वार्टर के अंदर में पर बैरल पे ये लोग 8.50 यूएसडी अर्न कर रहे थे। इस बारी कंपनी का पर बैरल अर्निंग जो है वो हमें डिक्रीज होता हुआ देखने को मिला है। इसी चलते कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो भी हमें कम होता हुआ देखने को मिला है। बट अगर हम प्रॉफिट की बात करें, कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो टोटली 2024 वाला जो फाइनेंशियल ईयर था इसके अंदर में कंपनी ने 16,014 करोड़ रुपीस का नेट प्रॉफिट क्लॉक कर दिया है, जो कि अपने आप में ही काफी अच्छा है एंड लास्ट 10 सालों के अंदर में सबसे ज्यादा हाईएस्ट है। वहीं अगर आप प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर के साथ में इसे कंपेयर करें तो फाइनेंशियल ईयर 2023 के अंदर में कंपनी ने यहाँ पे नेट लॉस रिपोर्ट किया था 6,980 करोड़ रुपीस का। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे अगर आप देखेंगे 6,980 करोड़ रुपए के लॉस से कंपनी 16,014 करोड़ रुपए के नेट प्रॉफिट के ऊपर में आ चुकी है, जो कि अपने आप में काफी अच्छी बात है। And year on year basis पे हमें काफी बढ़िया ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अगर सिर्फ कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट्स के नेट प्रॉफिट की बात करें तो क्वार्टर फोर के जो नेट प्रॉफिट था कंपनी का वो 2709 करोड़ रुपीस का था, और जिसको अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर के साथ में कंपेयर करेंगे तो तब कंपनी का जो नेट प्रॉफिट था 3608 करोड़ रुपीस का था। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे क्वार्टरली अगर आप कंपेयर करें तो यहाँ पे आपको पता लगेगा कंपनी का नेट प्रॉफिट स्पेसिफिक क्वार्टर के हिसाब से कम आता हुआ देखने को मिला है। उसका रीजन मैंने आपको पहले ही बता दिया, कंपनी का पर बैरल का जो अर्निंग था वो डिक्लाइन हुआ है इस वजह से। बट ऑल ओवर कंपनी ने काफी अच्छा प्रॉफिट रिपोर्ट किया है। यही फर्क है, पर बैरल की जो अर्निंग है वो डिक्लाइन हो गई, बट नंबर ऑफ बैरल्स जो प्रोड्यूस करे गए वो हाई हो गए, तो इसी चलते कंपनी का ऑल ओवर नेट प्रॉफिट काफी हद तक हमें इंक्रीज होता हुआ देखने को मिल गया। आने वाले टाइम में कंपनी अपना पर बैरल का जो भी प्रॉफिट है उसको वापस से रिवाइव करके ऊपर लेके जाएगी, तो कंपनी का नेट प्रॉफिट आपको आने वाले टाइम में और बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा।
इन शॉर्ट कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट्स हमें अच्छे आते हुए देखने को मिले हैं, कंपनी का बोनस अनाउंसमेंट भी ठीक है और डिविडेंड भी हमें अच्छा आता हुआ देखने को मिला है। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.